Hlo Dosto, welcome to apnasapnajrf। आज की इस वीडियो में हम करने वाले हैं PYQs Practice for CSIR NET life science। तो आइए वीडियो शुरू करते हैं और देखते हैं आज कौन से क्वेश्चन को हम प्रैक्टिस करने वाले हैं। तो देखिएगा आज की इस वीडियो में जो क्वेश्चन हमारे सामने है ये CSIR NET life science unit number 1 यानी Biochemistry के क्वेश्चन है। तो जो पेपर हमारा फरवरी 2022 में हुआ था, जिसको जून 21 भी कहा जाता है, उसका जो मॉर्निंग शिफ्ट है इसके अंदर Biochemistry से कितने क्वेश्चन आए हैं आइदर पार्ट बी के और सी के, वो सब हम आज के इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं। तो इस पूरे पेपर को अगर एक बार देखा जाए तो यहाँ पर पार्ट बी के अंदर 4 क्वेश्चन आए हैं और पार्ट सी के अंदर 6 क्वेश्चन आए हैं फ्रॉम दिस यूनिट। तो पहले हम बात करेंगे पार्ट बी के क्वेश्चन की, फिर हम सोल्व करेंगे अपने पार्ट सी के क्वेश्चंस को। तो ये पार्ट बी का पहला क्वेश्चन है, क्वेश्चन आईडी है 21। यहाँ पर दिया है following statement are made about the uncompetitive inhibition of an enzyme, यानी ये क्वेश्चन आया है एंजाइम के इनहिबिशन से। अगर कोई ऐसा इनहिबिटर है जो कि अनकॉम्पिटिटिव है तो इसके रिगार्ड में आपको यहाँ पर चार ऑप्शन दिए हुए हैं, चार स्टेटमेंट दी हैं और आपसे पूछा है which one of the following option represent the correct combination of the statements. ठीक है, तो सबसे पहले मैं आपको बता देती हूँ अनकॉम्पिटिटिव जो इनहिबिटर है वो क्या होता है। तो हम सभी जानते हैं कि खाली जब फ्री एंजाइम होता है, जब वो सबस्ट्रेट के साथ में रिएक्ट करता है तो यहाँ पर कॉम्प्लेक्स बनता है ईएस कॉम्प्लेक्स, और फिर ईएस से बनता है, मतलब जो एंजाइम है वो अलग हो जाता है और प्रोडक्ट बन जाता है। ठीक है, तो यहाँ पर ये जो ईएस कॉम्प्लेक्स बना है, तो ऐसा इनहिबिटर जो कि केवल ईएस कॉम्प्लेक्स से ही बाइंड करता है तो उसको बोलते हैं अनकॉम्पिटिटिव इनहिबिटर। ना ही तो वो फ्री एंजाइम से बाइंड करेगा, ना ही सबस्ट्रेट से बाइंड करेगा, वो केवल बाइंड करेगा जब एंजाइम का और सबस्ट्रेट का कॉम्प्लेक्स बन जाता है। जैसे कि आप इस डायग्राम में देख सकते हैं, ये एंजाइम है, यहाँ पर ये सबस्ट्रेट है, ये दोनों मिल गए हैं तो ईएस कॉम्प्लेक्स बन गया है और तब आकर इस इनहिबिटर ने बाइंड किया है, so that will be uncompetitive inhibitor. ठीक है, इतनी बात समझ आई है। चलिए बात करते हैं तो फर्स्ट स्टेटमेंट की। लिखा है uncompetitive inhibitor bind to both free enzyme as well as the enzyme substrate complex, यानी कि जो अनकॉम्पिटिटिव इनहिबिटर होता है वो फ्री एंजाइम से भी बाइंड कर लेता है और जो एंजाइम का और सबस्ट्रेट का जो कॉम्प्लेक्स बनता है उससे भी बाइंड कर लेता है। तो ये स्टेटमेंट हो जाएगा गलत, क्योंकि वो केवल एंजाइम सबस्ट्रेट के कॉम्प्लेक्स से ही बाइंड करता है। तो फर्स्ट ऑप्शन गलत हो जाएगा। बी में लिखा है addition of the uncompetitive inhibitor lower the V max of the reaction. Exactly, आपने अगर ये डायग्राम और ये ग्राफ पढ़ा है तो उसमें साफ साफ बताया जाता है ये कौन सा डायग्राम है, जो माइकलिस मेंटन ने जो ग्राफ दिया है उसके रिगार्ड में ही ये बताया है कि अगर वहां पर कोई भी इनहिबिशन नहीं है तो ये जो रेड लाइन आपको दिखाई देगी ये फॉलो होती है, यानी यहाँ पर ये इस तरीके से चलता है, जिसमें कि अगर वी मैक्स की बात करें तो वो यहाँ पर होगा और वी मैक्स हाफ ये इतना होगा। और जब वी मैक्स अपॉन हाफ होता है यानी वी मैक्स हाफ हो जाता है तब के एम होता है सबस्ट्रेट का कंसंट्रेशन। लेकिन अगर वहां पर आ जाता है इनहिबिटर, वो भी कौन सा, अनकॉम्पिटिटिव, तो देखने को मिलता है कि जो पूरी रिएक्शन है उसका वी मैक्स ही कम हो गया है। आप देख सकते हो अब यहाँ पर जो वी मैक्स है वो इतना हुआ है, तो पहले वी मैक्स इतना था, वेलोसिटी मैक्सिमम इतनी थी, लेकिन जैसे ही इनहिबिशन हुआ है तो जो मैक्सिमम वेलोसिटी है वो यहाँ पर आई है, यानी वी मैक्स क्या होता है, वी मैक्स लोअर हो जाता है, कम हो जाता है। और यहीं पर आप देखो इसका जो वी मैक्स अपॉन हाफ होगा वो इतना होगा और के एम यहाँ पर आ गया है, यानी के एम पहले इतना था और के एम भी अब कम हो गया है, तो यानी हम लिख सकते हैं कि के एम भी लोअर हो जाता है। ठीक है, तो अगर अनकॉम्पिटिटिव इनहिबिशन होता है तो वहां पर Vmax और Km दोनों की वैल्यू ही कम हो जाती है, डिक्रीज हो जाती है, लोअर हो जाती है। ठीक है, चलिए तो मैच कर लेते हैं। Addition of the uncompetitive inhibitor lower the Vmax of the reaction, बिल्कुल सही बात है। Apparent Km of the enzyme is lower, बिल्कुल सही बात है कि जब अनकॉम्पिटिटिव इनहिबिशन होता है तो वहां पर Km भी कम हो जाता है। जो Km है of the enzyme remain unchange, ऐसा नहीं है अनचेंज नहीं रहता है, चेंज होता है, वो भी कम हो जाता है। तो B और C will be the right, यानी first option will be the right answer for this question. ठीक है, चलिए बात करते हैं अगले क्वेश्चन की। यहाँ पर दिया है क्वेश्चन आईडी 22 है, following are the PK of the ionizable group in lysine. अच्छा, यहाँ पर जो लाइसिन अमाइनो एसिड होता है जिसको जिसको हम बेसिक भी बोलते हैं, यानी ये एक बेसिक अमाइनो एसिड है, उसका जो आयोनाइजेबल ग्रुप है उसके पीके वैल्यूज आपको यहाँ पर दी गई है। तो लाइसिन का जो कार्बोक्सिलिक ग्रुप होता है उसका पीके वन दिया गया है, मतलब उसका पीके वैल्यू दिया गया है 2.16, जिसको पीके वन बोला है। इसके बाद उसके पास लाइसिन के पास जो अमाइनो ग्रुप है उसका पीके है 9.06 और जो इसके पास एप्सिलॉन अमाइनो ग्रुप है उसका जो पीके है वो 10.54 है। तो अगर आपको ऐसे तीन वैल्यू दी गई हैं और कोई बेसिक अमाइनो एसिड दिया गया है और आपसे पूछा है कि उसका जो मतलब पीआई क्या होगा, ठीक है, क्वेश्चन में क्या पूछा है, which one of the following option represent the PI of the lysine, तो उसको निकालने का फॉर्मूला ये है कि जो पीआई है वहां पर लाइसिन का जो अमीनो ग्रुप है प्लस लाइसिन का जो एप्सिलॉन अमीनो ग्रुप है, उन दोनों की पी के वैल्यू को अगर हम ऐड कर देंगे और दो से डिवाइड कर देंगे, यानी उनका एवरेज अगर ले लेंगे तो पी आई वैल्यूज निकल जाती हैं। ठीक है, जैसे कि यहाँ पर दिया है nine, nine plus ten, nine plus ten दिया है, मैंने इंटीजर ले लिए हैं, पॉइंट वाले हटा दिए हैं, लगभग हमारा आंसर सेम आ जाएगा। तो नाइन पी आई क्या हो जाएगा, नाइन प्लस टेन यानी नाइनटीन लगभग, और टू से भी डिवाइड करेंगे तो ये नाइन पॉइंट एट के लगभग आ जाएगा। ठीक है, तो मतलब जो लाइसिन है यहाँ पर उसका जो पीआई वैल्यू है वो होगा 9.8, यानी fourth option will be the right answer. ठीक है, चलिए बात करते हैं थर्ड क्वेश्चन की। क्वेश्चन आईडी है 23।
यहाँ पर दिया है the enzyme alkaline phosphatase was tested for its catalytic activity using the substrate paranitrophenol phosphate. यानी कि एक एंजाइम है जिसका नाम है एल्केलाइन फॉस्फेटेज, उसकी एक्टिविटी को टेस्ट करने के लिए उसका जो सबस्ट्रेट है that is paranitrophenol phosphate, उसका इस्तेमाल किया गया है। आगे लिखा है the Km obtained was 10 millimolar and Vmax was 100 micromole per minute. उस एंजाइम की जो Km है वो देखने को मिला है कि 10 मिलीमोलार है और Vmax कितना बताया है, वहां पर देखने को मिला है कि Vmax 100 micromole पर मिनट है। अब आपसे पूछा है which one of the following option represent the initial velocity of the reaction at a substrate concentration of 10 millimolar. ठीक है, मतलब आपसे इनिशियल वेलोसिटी पूछी है कि क्या हो जाएगी। तो आपको यहां पर एक बात पता होना चाहिए कि जो Km होता है, Km का मतलब है सबस्ट्रेट की वो कंसंट्रेशन जिस पर जो Vmax होता है वो हाफ हो जाता है, यानी सबस्ट्रेट का वो कंसंट्रेशन जिस पर Vmax half हो जाती है उसे Km बोलते हैं। ठीक है, तो Km क्या होता है, ओके वेट अ मिनट, हाँ, तो Km क्या होता है, Km ऐसी वैल्यू है सबस्ट्रेट की, मतलब Km substrate की ही वो वैल्यू है जिस पर कि जो Vmax होता है वो हाफ हो जाता है। ठीक है, Vmax जो है वो हाफ हो जाता है। अब यहाँ पर देखो दिया भी चीजें सेम है कि Km भी कितना है, 10 मिलीमोलार है, और जो सबस्ट्रेट है वो भी 10 मिलीमोलार है, यानी कि Km is is equal to substrate है, तो हम ये वाला फॉर्मूला इस्तेमाल करेंगे। तो Vmax कितना आया है, Vmax आया है 100 माइक्रोमोल पर मिनट और 2 हो जाएगा नीचे, यानी कि 50 माइक्रोमोल पर मिनट हो जाएगी उसकी इनिशियल वेलोसिटी। ठीक है, बहुत आसान सा क्वेश्चन था, बस आपको ये चीज देखनी होती है कि वहां पर जो Km है और सबस्ट्रेट है उनकी वैल्यू अगर सेम है, यानी सबस्ट्रेट हमें हमने उतना ही दिया है जितनी की उस एंजाइम की Km value है, तो वहां पर उसकी जो इनिशियल वेलोसिटी है वो Vmax की हाफ हो जाती है। तो यहाँ पर Vmax कितना है, 100 है, और Km की वैल्यू और सबस्ट्रेट की वैल्यू बराबर है, तो इसका हाफ कर देंगे, यानी 50 micromole per minute. So the first option will be the right answer. ठीक है, चलिए बात करते हैं अगले क्वेश्चन की। क्वेश्चन आईडी है 24। How many hydrogen bond involving the backbone CO and NH can be observed in an alpha helix consisting of 15 amino acid residue? यानी कि अगर आपसे अल्फा हेलिक्स के बारे में पूछा है और अल्फा हेलिक्स में पूछा है नंबर ऑफ हाइड्रोजन, तो इसका एक डायरेक्ट सा फॉर्मूला है, नंबर ऑफ हाइड्रोजन बॉन्ड के बारे में पूछा है तो इसका फॉर्मूला हो जाता है n minus four.
यहाँ पर एन से मतलब है अमाइनो एसिड, यानी जितने भी आपको अमाइनो एसिड दिए हुए हैं उनमें से अगर आप फोर माइनस कर देते हैं तो हाइड्रोजन बॉन्ड निकल जाएगा। ठीक है, तो एन कितना दिया हुआ है, देखो एन दिया हुआ है फिफ्टीन अमाइनो एसिड, तो fifteen minus four that will be eleven hydrogen bond. यानी अगर आपके पास एक ऐसा अल्फा हेलिक्स है जिसमें कि 15 अमाइनो एसिड है, तो वहां पर जो CO है और NH है उनके बीच में 11 बार हाइड्रोजन बॉन्डिंग बनेगी, यानी 11 टाइम। ठीक है, तो हमारा सही आंसर हो जाएगा द सेकेंड ऑप्शन. ओके, चलिए तो अभी हम बात कर लेते हैं पार्ट सी के क्वेश्चंस की। पार्ट बी के चारों क्वेश्चन हमने सॉल्व कर लिए हैं। पार्ट सी का फर्स्ट क्वेश्चन है जिसकी आईडी है 71। दिया है a schematic of a metabolic pathway shown below. यहाँ पर आपको एक पाथवे दिया है और पूछा है under which of the following conditions would stoichiometric amount of end product K and L be obtained if a concerted feedback inhibition mechanism were in operation. यानी यहाँ इस पाथवे में एक मैकेनिज्म यूज किया गया है जिसको बोलते हैं फीडबैक इनहिबिशन, यानी जो एंड प्रोडक्ट होता है वो अपने ही प्रोडक्शन को रोक देता है, जिसे बोलते हैं फीडबैक इनहिबिशन। तो यहाँ आपसे पूछा है कि जो एंड प्रोडक्ट है के और एल, उनका जो अमाउंट है अगर यहाँ पर फीडबैक इनहिबिशन चल रहा है तो किस तरीके से मेंटेन होगा। तो ये हमारा क्वेश्चन है, चलिए बात कर लेते हैं इसके आंसर की। तो देखो यहाँ पर जब कभी भी बात आती है रेगुलेशन की, तो एंजाइम जो एलोस्टेरिक होते हैं उनकी बात की जाती है, यानी कि अगर किसी भी पाथवे में रेगुलेशन चलता है, यानी अपनी मर्जी से ऑन और ऑफ हम कर सकते हैं, तो वहां पर एलोस्टेरिक एंजाइम काम कर रहे होते हैं। ठीक है, तो और वो जो एलोस्टेरिक एंजाइम होते हैं वो पाथवे के स्टार्टिंग में मेनली होते हैं। जैसे कि आपने देखा होगा ग्लाइकोलिसिस पढ़ा है, ग्लाइकोलिसिस एक मेटाबॉलिक पाथवे है, उसमें जो रेगुलेशन होता है वो केवल तीन एंजाइम ही रेगुलेशन कर रहे होते हैं। स्टार्टिंग वाला होता है, एक फ्रक्टोज वन सिक्स बिस्फॉस्फेट वाला होता है, तो स्टार्टिंग में ही वो रन हो रहे होते हैं जो रेगुलेशन में हेल्प करते हैं। तो यहाँ पर भी जो एलोस्टेरिक एंजाइम होगा या तो वो यहाँ पर काम करेगा, या फिर इतना पाथवे चला है फिर यहाँ एफ से दो पाथवे नए चले हैं तो वो यहाँ पर होगा और यहाँ पर होगा। ठीक है, और ये जो एलोस्टेरिक एंजाइम है उन पर एक्ट करते हैं उनके ही एंड प्रोडक्ट जो कि आकर अपने ही प्रोडक्शन को रोक लेते हैं। जैसे देखो यहाँ पर अगर बात करती हूँ डी की, तो डी के लिए जो एंड प्रोडक्ट है वो के है और एल है। ठीक है, डी का जो एंड प्रोडक्ट है वो के है और एल है, तो यानी इस डी को इनिबिट कर सकता है के, यानी यहाँ पर जो एंजाइम है इसको के भी इनिबिट कर सकता है और इसको एल भी इनिबिट करेगा, क्योंकि दोनों ही इसके एंड प्रोडक्ट हैं। यहाँ एफ की अगर बात करते हैं तो एफ से यहाँ एक नया पाथवे स्टार्ट हुआ है, तो ये जो के है मतलब ये जो एंड प्रोडक्ट है ये इनिबिट कर सकता है यहाँ पर, और ये जो एल है ये इनिबिट कर सकता है यहाँ पर। ये जो के है ये यहाँ नहीं कर सकता, ये एल यहाँ नहीं कर सकता, के केवल यहाँ इनिबिट करेगा, एल केवल यहाँ करेगा, और दोनों के और एल यहाँ इनिबिट कर सकते हैं। ठीक है, चलिए तो अब बात कर लेते हैं ऑप्शन कैसे दिए हैं।
फर्स्ट में दिया है कि के इनहिबिट एफ और जी, यानी जो के है वो एफ और जी को इनहिबिट करेगा, बिल्कुल सही बात है। जबकि जो एल है वो इनहिबिट करेगा एफ और एस एफ और एस, एफ और एच वाले पाथवे को, यानी ये जो एल है ये इसको इनहिबिट कर सकता है, बिल्कुल सही बात है। और जो डी और ई वाला पाथवे यानी this one inhibit at equal amount of K and L, ये बिल्कुल सही बात है कि यहाँ पर ये के भी कर सकता है और ये एल भी कर सकता है, यानी फर्स्ट ऑप्शन में ही सारी बातें दी गई हैं। So first option will be the right answer. अच्छा, बी में क्या दिया है कि जो डी और ई वाला पाथवे है वो इनहिबिट होगा at the equal amount of K और एल, ये बात तो सही है। बाकी जो के है वो इनहिबिट करेगा एफ और एच को, यानी ये कह रहा है कि ये के जो है यहाँ इनहिबिट करेगा, तो ये गलत हो जाएगा, तो सेकेंड ऑप्शन गलत है। थर्ड में लिखा है कि जो डी ई है is inhibited at the equal amount of G and H, नहीं ऐसा नहीं है, ये दोनों इनहिबिट नहीं कर सकते हैं, जो एंड प्रोडक्ट होता है वो इनहिबिट करता है, तो थर्ड ऑप्शन भी गलत हो जाएगा। फोर्थ में लिखा है K is inhibit F and H, यानी के इनहिबिट करेगा एफ एच को, फिर ये भी गलत हो जाएगा। तो first option will be the right answer for this question. Next question ID है 72, दिया है the following statement are being made to define the Michaelis constant, यानी के एम। तो यानी कि यहाँ पर आपको चार स्टेटमेंट दे के रखी है के एम के बारे में, आपको बताना है which one of the following combination of the statement is correct, यानी यहाँ पर कौन कौन से स्टेटमेंट सही है आपको बताना है। चलिए रीड करते हैं द फर्स्ट. जो के एम होता है this is independent of the enzyme concentration E and substrate concentration S, तो ये बात बिल्कुल सही है। देखो सबसे पहले मैं आपको बता देती हूँ के एम होता क्या है। तो के एम कोई अलग चीज नहीं है, सबस्ट्रेट ही है, लेकिन सबस्ट्रेट की वो कंसंट्रेशन है जिस पर जो वी मैक्स होती है, वी मैक्स होता है वो हाफ हो जाएगा, ठीक है। तो के एम क्या है, सबस्ट्रेट की वो कंसंट्रेशन है जिस पर कि जो वी मैक्स होता है वो हाफ हो जाता है, ठीक है। तो ये जो के एम वैल्यू होती है हर एक एंजाइम के लिए कांस्टेंट होती है, यानी अगर आप किसी रिएक्शन में सबस्ट्रेट को कम करते हैं या फिर ज़्यादा करते हैं, एंजाइम को कम करते हैं या फिर ज़्यादा करते हैं, लेकिन उसकी जो के एम वैल्यू होती है वो बिल्कुल कांस्टेंट रहेगी। तो ये बात हम बोल सकते हैं कि किसी भी एंजाइम का जो के एम होता है वो ना ही तो एंजाइम के कंसंट्रेशन पर डिपेंड करता है और ना ही सबस्ट्रेट की कंसंट्रेशन पर डिपेंड करता है, क्योंकि के एम की वैल्यू बिल्कुल फिक्स होती है। सबस्ट्रेट को अगर आप ज़्यादा करेंगे तो भी फिक्स रहेगा, कम करेंगे तो भी वही रहेगा, अगर आप एंजाइम की कंसंट्रेशन को ज़्यादा करते हैं तो भी वही रहेगा और कम करते हैं तो भी वही रहेगा, ठीक है। तो जो फर्स्ट स्टेटमेंट है ये हो जाएगा सही कि यहाँ पर जो के एम है this is independent of the enzyme concentration as well as the substrate concentration, यानी first option is the right. B में लिखा है कि ये जो के एम होता है is equal to the dissociation constant when the E S complex dissociate more rapidly than the product formation. यहां पर बताया है कि सबसे पहले एक फ्री एंजाइम होता है, यहां पर सबस्ट्रेट होता है। जब वो कंबाइन होते हैं तो बनता है ई एस कॉम्प्लेक्स और फिर बनता है ई प्लस पी। तो ये वाला जो स्टेप है ये रिवर्सिबल होता है, यानी कि ई एस फिर से ई प्लस एस में भी कन्वर्ट हो सकता है। तो यहाँ हम इसको के वन मान लेते हैं कांस्टेंट और यहाँ हम के माइनस वन मान लेते हैं, बस इसलिए कि ये इसका अपोजिट है। इसको हम मान लेते हैं कि के टू है। तो ये जो के टू होता है ये काफ़ी स्लो चलता है, मतलब ई एस से प्रोडक्ट बनने की जो फॉर्मेशन है, टाइमिंग जो है वो काफ़ी ज़्यादा होती है। तो इसलिए हम के टू को मान लेते हैं कि ये रेट लिमिटिंग है, यानी जो रेट है, जिस रेट से रिएक्शन चल रही है उसको ये लिमिट कर देता है, कम कर देता है, क्योंकि ये स्लो पाथवे है। ठीक है, अब यहाँ पर अगर बात करते हैं कि के एम क्या हो जाता है, तो के एम में हम रखते हैं कि जो डिसोशिएशन कांस्टेंट है, जो डिसोशिएशन कांस्टेंट है उनको हम रखते हैं ऊपर और नीचे हम रखेंगे जो एसोसिएशन है, एसोसिएशन जो कांस्टेंट होता है उनको हम नीचे रखते हैं। यानी कि डिसोशिएट कहाँ हो रहा है, ई एस की अगर बात करते हैं तो ई एस दो तरीकों से डिसोशिएट हो सकता है, या तो वो ई प्लस प्रोडक्ट बन जाए या तो वो ई प्लस एस बन जाए। यानी ऊपर हम क्या रख सकते हैं, के टू रख सकते हैं और के माइनस वन रख सकते हैं, यानी K minus one plus K two. तो ये तो हो जाता है कंप्लीट डिसोशिएशन कांस्टेंट। नीचे अगर बात करते हैं तो एसोसिएट किस में होता है, बनता कब है, के वन कांस्टेंट से बनता है, तो ये के वन, और इसी को ही तो हम बोलते हैं के एम। जो के एम की वैल्यू निकलती है वो इस तरीके से ही निकलती है। ठीक है, तो हमारे स्टेटमेंट में भी यही कहा है कि जो के एम होता है वो equal to the dissociation constant when the E S complex dissociate more rapidly than the product formation. यानी कि ये जो रिएक्शन है काफी स्लो चल रही हो और ई एस का यहाँ कन्वर्जन होना, यानी ये वाला जो स्टेप है ये काफी रैपिडली हो, तो के एम की वैल्यू इनके बराबर हो जाती है। तो ये स्टेटमेंट बिल्कुल सही है। ठीक है, सी में लिखा है कि जो के एम है is equal to the dissociation constant when the product formation is more rapid than the complex dissociation. इसमें बिल्कुल उल्टा दे दिया है। फर्स्ट ऑप्शन में हमें बताया था कि ये वाला स्टेप काफी रैपिड है और ये स्लो है। अब जो हमें दिया है थर्ड ऑप्शन, थर्ड स्टेटमेंट, उसमें कहा है इसको रैपिड कर दिया है और ये स्लो। तो पहली बात, ये कभी भी रैपिड नहीं होता है, ये जो स्टेप है ये हमेशा ही रेट लिमिटिंग होता है, स्लो चलता है। यानी ई एस का ई प्लस पी में जो ब्रेकडाउन है वो काफी स्लो होता है, ना कि रैपिड होता है। तो ये स्टेटमेंट हो जाएगा गलत। डी में लिखा है an intrinsic property of an enzyme and does not depend on pH, temperature and the ionic strength. यानी जो केएम है वो इस चीज पर डिपेंड नहीं करता कि टेम्परेचर क्या है, आयनिक स्ट्रेंथ क्या है, तो ये स्टेटमेंट गलत है।
किसी भी हमने हर बार पढ़ा है कि जो एंजाइम्स होते हैं वो काफ़ी स्पेसिफिक होते हैं, एक स्पेसिफिक टेम्परेचर पर ही वो ऑपरेट करते हैं, एक स्पेसिफिक उनका पीएच होता है। अगर पीएच में थोड़ा भी अगर चेंज हो जाता है तो वो एंजाइम डीनेचर हो जाता है, अपना काम करना बंद कर देता है। ऑब्वियसली यहाँ पर भी ऐसा ही होगा कि अगर टेम्परेचर में, आयनिक स्ट्रेंथ में, पीएच में अगर चेंज होगा तो उसके जो केएम होता है वो भी चेंज हो जाएगा, क्योंकि एंजाइम का फंक्शन ही चेंज हो गया है, वो फंक्शनल ही नहीं रहा है। ठीक है, तो ये स्टेटमेंट सही हो जाएगा, यानी ए, ए सही है, बी सही है और डी सही है, ए बी डी, यानी the second option will be the right answer for this question. ठीक है, चलिए बात करते हैं अगले क्वेश्चन की। क्वेश्चन आईडी है 73। यहाँ पर दिया है the table below list the biochemical characteristics of the protein and experimental procedure used to determine them, match the characteristics with the experimental procedure. ये क्वेश्चन बिल्कुल डायरेक्ट दिया हुआ है। यहाँ पर आपको दिया है कुछ बायोकेमिकल कैरेक्टर और इनको फाइंड आउट करने का जो प्रोसीजर है वो यहाँ पर दिया हुआ है। तो देखो, अगर आपको किसी भी प्रोटीन की थ्री डी स्ट्रक्चर को डिफाइन करना है, देखना है, समझना है, तो वहां पर यूज किया जाता है एनएमआर, यानी न्यूक्लियर मैग्नेटिक रेजोनेंस। ठीक है, तो अगर आप थ्री डी स्ट्रक्चर देखना चाहते हैं किसी भी प्रोटीन की तो वहां पर यूज किया जाता है एनएमआर, यानी फर्स्ट ऑप्शन फर्स्ट से ही मैच हो जाएगा, ए का हो जाएगा वन। और देखो ए का वन हमें केवल एक ही ऑप्शन में दिया हुआ है, द सेकंड वन. इसके बाद आयनिक चार्ज, तो एक क्रोमेटोग्राफी होती है, एक होता है आइसोइलेक्ट्रिक फोकसिंग, यानी कि अगर हम आयनिक चार्ज का इस्तेमाल करके किसी चीज को अलग करना चाहते हैं किसी और चीज से, यानी कि जैसे देखो आपके पास कोई कॉम्प्लेक्स है और यहाँ पर कई सारी मिक्सचर पड़े हैं अलग अलग चीजों के। अब अगर आपको यहाँ किसी एक को सेपरेट आउट करना है और वो आप सेपरेट आउट करते हैं with the help of ionic charge, तो उसको बोलते हैं आइसोइलेक्ट्रिक फोकसिंग, यानी बी का हो जाएगा सेकंड ऑप्शन। बाइंडिंग स्पेसिफिसिटी, उसको बोलते हैं एफिनिटी क्रोमेटोग्राफी, यानी एफिनिटी क्रोमेटोग्राफी में हम इस्तेमाल करते हैं ये वाला part, that is binding specificity, यानी कोई दो चीजें ऐसी होती हैं जो आपस में हमेशा ही बाइंड होती हैं, तो अब अगर हमें उनमें से किसी एक को सेपरेट करना है तो हम उस किसी दूसरे का इस्तेमाल करके जिससे वो हमेशा बाइंड होती है वो उसके अंदर डाल देंगे, तो वहां वो बाइंड हो जाएगी और सेपरेट आउट हो जाएगी। तो अगर हम बाइंडिंग स्पेसिफिसिटी का इस्तेमाल करते हैं तो वो यूज किया जाता है इन द एफिनिटी क्रोमेटोग्राफी, तो यानी सी का हो जाएगा थर्ड। मॉलिक्यूलर साइज का इस्तेमाल करते हैं सेपरेट आउट करने के लिए चीज़ों को, तो वहाँ अल्ट्रा सेंट्रीफ्यूगेशन का इस्तेमाल किया जाता है, जिसमें हम मॉलिक्यूलर साइज के बिहाफ पर चीज़ों को अलग कर देते हैं, तो यानी डी का हो जाएगा फोर्थ। तो ए का वन है, बी का सेकंड है, सी का थर्ड है और डी का फोर्थ है। So the second option will be the right answer for this question. ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन आईडी है 74, दिया है सर्कुलर डाइक्रोइज्म स्पेक्ट्रम, जिसको हम सीडी स्पेक्ट्रम भी बोलते हैं, in the far UV region inform on the kind and the content of the secondary structure in a protein, यानी प्रोटीन के अंदर कितना सेकेंडरी स्ट्रक्चर है उसको अगर आपको जानना है तो वहां आप सीडी का इस्तेमाल करेंगे to the far UV region से, ठीक है। Near UV and tryptophan emission spectra inform on the tertiary structure. लेकिन अगर आप प्रोटीन के टर्शरी स्ट्रक्चर को फाइंड आउट करना चाहते हैं तो वहां पर आप सीडी नियर यूवी में इस्तेमाल करेंगे। Shown in the panel above are A, the intrinsic fluorescence emission spectra of the protein X. कोई प्रोटीन X है आपके पास, तो यहाँ पर जो डायग्राम दिया गया है उसमें ये जो A वाला पार्ट है यहाँ बताया है आपको कि इस्तेमाल किया गया है intrinsic fluorescence emission spectra of the protein X। ये जो B वाला पैनल है इसमें दिखाया गया है far UV CD spectra of the protein X. Protein X का जब फार यूवी सीडी किया गया है तो हमें ये रिजल्ट मिला है। इसके बाद सी में बताया गया है near UV CD spectra of the protein X recorded under the different condition. यानी ए में बताया है आपको emission spectrum of the protein X, B में बताया है बी में बताया है far UV CD spectrum of the protein X और सी में बताया है आपको near UV CD spectrum of the protein X. ये तीनों चीजें आपको यहां पर बता दी हैं और पूछा है curve represent the spectra of protein X at pH seven, जो कि ब्लैक लाइन में है, यानी इन अलग अलग डायग्राम में तीन तीन रीडिंग ली गई है। जो ब्लैक वन है वो ली गई है पीएच सेवन पर, जो ग्रीन वाली है वो ली गई है पीएच थ्री पर, और जो रेड वाली है वो ली गई है पीएच तो सेवन है, लेकिन वहां पर सोल्ट को ऐड कर दिया गया है कितना, सिक्स मोलार ग्वेनोडिन हाइड्रोक्लोराइड, जो कि रेड लाइन में है। ये बातें आपको दे दी गई हैं और पूछा है कि इन चारों में से कौन सा ऑप्शन सही है इन सभी के लिए, ठीक है। तो ये तो क्वेश्चन है काफी लेंदी सा है, लेकिन आप सोल्व करेंगे तो आसान ही होगा, ठीक है। चलिए तो इसको अब एक बार देख लेते हैं। ये है एमिशन स्पेक्ट्रम, ये है फार यूवी सीडी स्पेक्ट्रम और ये है नियर यूवी सीडी स्पेक्ट्रम। ये आपको क्वेश्चन में दिया हुआ है। अब यहाँ पर बताया है कि देखो कोई भी प्रोटीन अगर होता है तो उसकी जो स्ट्रक्चर है, उसका जो फंक्शन है लगभग पीएच सेवन पर पीएच सेवन पर ऑप्टिमम होता है, हम ऐसा मान सकते हैं, या फिर नॉर्मल होता है, मतलब कोई चेंज, खास चेंज हमें देखने को नहीं मिलता है एट the pH seven. तो यहाँ पर ये जो ब्लैक लाइन है ये बता रही है पीएच सेवन, यानी मैं बोल सकती हूँ किसी भी प्रोटीन का जो मतलब जो प्रोटीन एक्स है उसका जो इमिशन स्पेक्ट्रा है वो ब्लैक लाइन में यहाँ है, तो मतलब ये नॉर्मल होगा, ठीक है। अगर बात करूं फार यूवी सीडी की तो उसकी जो नॉर्मल कंडीशन है प्रोटीन एक्स की वो ये वाली होगी, the black one. इसके बाद जो नियर यूवी सीडी स्पेक्ट्रम है उसकी अगर प्रोटीन एक्स की बात करूं तो नॉर्मल ये वाला होगा, यानी ब्लैक को हम यहाँ नॉर्मल कंडीशन लेके चल सकते हैं क्योंकि ब्लैक लाइन पीएच सेवन पर आई है और पीएच सेवन पर लगभग जो प्रोटीन होते हैं वो नॉर्मली बिहेव करते हैं, ऑप्टिमम बिहेव कर सकते हैं, ठीक है। अब जैसे ही जो ग्रीन लाइन है, ग्रीन में क्या बताया है कि हमने पीएच को थ्री कर दिया है, तो जो ग्रीन लाइन है वो बता रही है कि पीएच को हमने थ्री कर दिया है, यानी पीएच सेवन पर वो नॉर्मल थे। अब जब पीएच को कम करते हैं तो हमें पता है कि कोई भी प्रोटीन है, कोई भी एंजाइम है, अगर उसके पीएच में चेंज किया जाता है तो उसकी जो फंक्शनैलिटी है वो कम हो जाती है, यानी कि जो ग्रीन वाला है इसका फंक्शन कम देखने को मिला है और रेड वाला बिल्कुल ही शिफ्ट हो गया है। देखो नॉर्मल तो यहाँ पर है, लेकिन जो रेड वन है वो यहाँ आया है। जब आपने पीएच को तो रखा सेम सेवन ही, लेकिन सोल्ट की कंसंट्रेशन आपने ऐड कर दी है, तो मतलब वहां पर जो एंजाइम है, जो प्रोटीन एक्स है, उसका सारा ही फंक्शन डिस्टर्ब हो गया है, उसकी पूरी ही स्ट्रक्चर डिस्टर्ब हो गई है। ठीक है, तो यहाँ पर ये इस तरीके से दिखा रहा है। फार यूवी की बात करते हैं तो नॉर्मल हमने माना है ये ब्लैक वन है, थोड़ा अगर पीएच में चेंज किया है तो इतना शिफ्ट हो गया है, लेकिन आप देख सकते हैं रेड लाइन, रेड में आप बता सकते हैं कि जब सोल्ट को ऐड किया है तो वो इतना शिफ्ट कर गया है, यानी नॉर्मल यहाँ पर है और वो इतना ऊपर आ गया है, यानी काफी सारा शिफ्ट हो गया है, यानी कि जब आपने सोल्ट ऐड किया है तो उसकी पूरी ही स्ट्रक्चर डिस्टर्ब हो गई है। यहाँ अगर बात करें थर्ड वाले पैनल में तो नियर यूवीसीडी है, जो नॉर्मल कंडीशन है वो ये वाली ली गई है, द ब्लैक वन. आप देख सकते हैं ग्रीन और रेड दोनों ही यहाँ पर आ गई हैं, यानी कि जब आपने पीएच को थ्री कर दिया है या फिर आपने सोल्ट को ऐड कर दिया है तो सारी ही जो स्ट्रक्चर है वो डिस्टर्ब हो गई है, इतना शिफ्ट आ गया है देखो। ठीक है, तो ये चीजें हमने देख ली हैं। अब बात कर लेते हैं अपने ऑप्शंस की कि किसमें ये चीजें मिक्स होती हैं, मतलब किसमें मैच हो रही हैं। तो देखो ए में लिखा है कि जो प्रोटीन है is fully folded at the pH seven, acid induce molten globular at the pH three and unfolded in six molar guanidine hydrochloride. तो ये बात तो बिल्कुल सही है, हमने तीनों स्ट्रक्चर में देखा है कि जब पीएच सेवन होता है उस दौरान ये जो प्रोटीन एक्स है फुल्ली फोल्डेड होता है, यानी जैसी उसकी नॉर्मल स्ट्रक्चर है, फंक्शनल स्ट्रक्चर है, वो ऐसी ही बनी रहती है। लेकिन जैसे ही हम पीएच को थ्री कर देते हैं तो वो अपनी फोल्डेड फॉर्म से आ जाता है मोल्टन ग्लोबुलर फॉर्म में, यानी सबसे पहले होता है फोल्डेड, जब वो नीचे आना स्टार्ट करता है तो मोल्टन ग्लोबुलर फॉर्म आ जाती है। इसके बाद जब हमने किया है सोल्ट को ऐड तो वो बिल्कुल ही अनफोल्ड हो गया है। ये डायग्राम में हमने देखा भी है, देखो फुल्ली फोल्डेड यहाँ है, जब सोल्ट ऐड किया है तो उसने इतना शिफ्ट कर लिया है, यानी जो स्ट्रक्चर है कंप्लीटली डिस्टर्ब हो गई है। यहाँ पर भी जब नॉर्मल है तो यहाँ है, लेकिन जब सोल्ट ऐड किया गया है तो पूरी ही स्ट्रक्चर जो है डिस्टर्ब हो गई है, जो कर्व है वो यहाँ शिफ्ट हो गया है। ऐसे ही हमने यहाँ पर भी देखा है, नॉर्मल तो ये है, लेकिन जैसे ही सोल्ट ऐड करते हैं तो पूरा ही जो उसका स्ट्रक्चर है वो डिस्टर्ब हो गया है, यानी वो अनफोल्ड हो गया है। तो ये स्टेटमेंट ही हमारा सही हो जाएगा, ए हमारा सही है। ठीक है, चलिए तो क्वेश्चन हमने सोल्व कर लिया है। आगे बात करते हैं टू the next question जिसका आईडी है सेवेंटी फाइव।
दिया है the PI of four protein A B C D are shown in the table below. यहाँ आपको टेबल दिया है, इस टेबल में चार प्रोटीन लिए गए हैं ए बी सी और डी, और बताया है इनका पी आई वैल्यू, यानी ए का है फोर, बी का है फाइव पॉइंट फाइव, सी का है सेवन और डी का है नाइन। ठीक है, आपसे पूछा है to purify the D form a mixture of these four protein in a single step using ion exchange chromatography, what combination of buffer pH and ion exchange resin would you select. यानी यहाँ पर एक मिक्सचर है इन चारों प्रोटीन का ए बी सी और डी। अब आपको इन चारों में से केवल डी को प्योरीफाई करना है, डी को अलग करना है ए बी सी से, तो आप वहां पर आयन एक्सचेंज क्रोमेटोग्राफी इस्तेमाल करेंगे, लेकिन उसमें क्या चीजें आप लेंगे कि जो डी है वो वहां अलग हो जाए। ठीक है, ये हमारा क्वेश्चन है। चलिए सॉल्व करते हैं इसको। तो हम्म सो जो आयन एक्सचेंज क्रोमेटोग्राफी होती है उसमें एक कॉलम इस्तेमाल किया जाता है, ये होता है कॉलम, और जो भी चीज़ हमें प्योरीफाई करनी होती है वो कॉलम में रख दी जाती है। यानी हम ऐसा ट्राई करते हैं कि कुछ ऐसी कंडीशन यहाँ पर बिल्ड की जाए जिससे कि जिसको भी हम प्योरीफाई करना चाहते हैं वो यहाँ स्टक हो जाए और बाकी सारी चीज़ें बाहर निकल जाए। तो हम चाहते ये हैं कि हमारा जो डी प्रोटीन है वो तो यहाँ अंदर रह जाए, ठीक है, और बाकी जो ए है बी है सी है वो सभी बाहर निकल जाए। तो ठीक है, ये है आयन एक्सचेंज क्रोमेटोग्राफी। तो सबसे पहले मैं आपको बता देती हूँ कि डी कितना दिया है, नाइन दिया है, यानी जो डी है, डी प्रोटीन का जो पी आई है वो नाइन दिया है। तो अगर सेवन से ज्यादा हो गया है पी आई तो इसका मतलब है ये एक्ट करेगा एज अ बेसिक प्रोटीन, और बेसिक का मतलब होता है पॉजिटिव, यानी यहाँ पर डी पर जो है पॉजिटिव चार्ज आया है। तो अगर हमें यहाँ पॉजिटिव चार्ज को प्योरीफाई करना है तो ऑब्वियसली हमें यहाँ इस कॉलम के अंदर कुछ नेगेटिव रखना होगा, है ना, तभी तो अगर नेगेटिव रखा है तभी यहाँ पॉजिटिव स्टक हो पाएगा और ये सब चीजें बाहर निकल जाएंगी। तो मतलब हमें यहाँ यूज करना पड़ेगा नेगेटिव पार्ट, ठीक है, नेगेटिव, जिनको बीड्स भी बोलते हैं या फिर जिनको रेजिन भी बोलते हैं। तो हमें यहाँ इस तरीके से इस्तेमाल करना पड़ेगा। और ये करते क्या हैं, ये केटायन को एक्सचेंज करते हैं। हमने यहाँ क्या लिया है, एनायन लिया है। नेगेटिव क्या होता है, एनायन होता है। यहाँ हमने एनायन लिया है और ये एक्सचेंज किसको करेगा, केटायन को, यानी केटायन को यहाँ पर रखेगा, बाकी को बाहर निकाल देगा। तो हम बोल सकते हैं कि यहाँ हमें यूज करना पड़ेगा cation exchanger, cation exchanger resin या फिर बीड्स। तो हमें इस्तेमाल करनी पड़ेंगी केटायन एक्सचेंजर बीड्स। अगर मैं यहाँ पॉजिटिव रखती तो उसे हम बोलते एनायन एक्सचेंजर रेजिन। अगर मुझे यहाँ नेगेटिव वाला स्टक करना है तो मैं यहाँ पॉजिटिव लूंगी, और अगर मैं यहाँ पॉजिटिव लूंगी तो उसको मैं कहूंगी एनायन एक्सचेंजर रेजिन, ठीक है। लेकिन मुझे यहाँ पॉजिटिव रखना है तो नेगेटिव मैंने यहाँ रखा है और नेगेटिव को मैं बोलूंगी कैटायन एक्सचेंजर रेजिन, ठीक है। तो मतलब ये तो बात हो गया कि मैं डी को यहाँ स्टोर कर सकती हूँ, लेकिन पॉजिटिव चार्ज में तो ये भी आ जाएगा। हमें यहाँ दी गई हैं चार वैल्यूज, तो ये जो है इसका पी आई फोर है यानी इसके पास नेगेटिव चार्ज है, इसका 5.5 है तो इसके पास भी नेगेटिव चार्ज है, इसका 7 है तो इसके पास थोड़ा सा पॉजिटिव तो होगा ही होगा, और इसके पास तो पॉजिटिव है ही, ठीक है। यानी कि जब मैं इस पूरे मिक्सचर को यहाँ से पास करूंगी तो प्रोबेबिलिटी ये है कि डी तो यहाँ स्टक करेगा ही, साथ साथ यहाँ पर सी भी स्टक कर सकता है, क्योंकि सी के पास भी थोड़ा सा पॉजिटिव चार्ज तो है ही, ठीक है। तो अब मुझे यहाँ पीएच को भी कुछ इस तरीके से मेंटेन करना पड़ेगा कि केवल डी अंदर रह जाए और ये जो सेवन वाला है ये भी बाहर निकल जाए। तो इसके लिए मुझे क्या करना पड़ेगा, मैं बता देती हूँ कि अगर पीआई जो है, पीआई है, अगर हम ज़्यादा कर देते हैं पीएच से तो वहां आ जाता है पॉजिटिव चार्ज हर एक प्रोटीन पर, और अगर पीआई लेस देन है टू the pH तो वहां आ जाता है नेगेटिव चार्ज। अब मैं चाहती क्या हूं, मैं ये चाहती हूं कि बाकी जो प्रोटीन है यानी ए, ए है, बी है, सी है, इन सभी पर नेगेटिव चार्ज आ जाए। तो इनके लिए मैं क्या करूंगी, इनके लिए जो मैं पीएच है, अगर मैं चाहती हूं नेगेटिव चार्ज आ जाए तो मैं पीएच इनसे ज़्यादा रख दूंगी, ठीक है। तो मतलब मैं यहाँ पर क्या कर सकती हूँ, पीएच को नौ से तो रखूंगी कम, लेकिन सात से रखूंगी ज़्यादा, क्योंकि अगर मैं पीएच को यहाँ नौ से कम सात से ज़्यादा, मतलब पीएच अगर मैं यहाँ एट रख देती हूँ, अगर मैं पीएच एट रख देती हूँ तो क्या होगा, सी पर भी नेगेटिव चार्ज आ जाएगा, बी पर भी नेगेटिव आएगा, ए पर भी नेगेटिव आएगा, लेकिन डी पर पॉजिटिव ही रहेगा, ठीक है। इस वजह से जो डी है वो स्टक हो जाएगा, बाकी सब चीज़ें बाहर निकल जाएंगी। तो क्या बातें समझ आई हैं, हमें अगर डी को यहाँ रखना है तो हमें यूज़ करना पड़ेगा कैटायन एक्सचेंजर प्लस पीएच होना चाहिए एट, पीएच होना चाहिए एट। चलिए इसको मैच कर लेते हैं। तो पीएच एट केवल फोर्थ में दिया हुआ है, तो पीएच एट होना चाहिए और कैटायन एक्सचेंजर रेजिन होना चाहिए, यानी fourth option will be the right answer, ठीक है। चलिए बात कर लेते हैं अगले क्वेश्चन की। ओके, सो लास्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन आईडी 76 दिया है, the curve B in the figure below shows the oxygen dissociation profile at the physiological concentration of CO2 at pH 7। यानी यहाँ पर आपको ये ग्राफ दिया हुआ है, ये जो प्रोफाइल है ये होता है ऑक्सीजन डिसोसिएशन कर्व के बारे में। तो यहाँ आपको बताया है कि ए है, बी है, सी है, और जो बी वाला कर्व है यानी जो कर्व बी है यानी this one बीच में जो है ये पीएच सेवन पर लिया गया है। अब आगे कहा है an increase in pH would lead to the oxygen dissociation profile indicated by, यानी अगर पीएच सेवन है तो कर्व मुझे मिलता है ये वाला, लेकिन अगर मैं पीएच को कर देती हूँ इंक्रीज, पीएच को अगर मैं इंक्रीज कर देती हूँ तो ये जो बी है, ये जो कर्व है, ये बी पर ही रहेगा या ए पर चला जाएगा या फिर सी पर चला जाएगा या फिर डी पर चला जाएगा, ये आपको बताना है इस क्वेश्चन में। ठीक है, चलिए मैं आपको समझा देती हूँ। तो the oxygen haemoglobin dissociation curve also called the oxy haemoglobin dissociation curve, यानी ऑक्सीजन और हीमोग्लोबिन जब जुड़ते हैं आपस में, क्योंकि हमें पता है कि आरबीसी का काम है ऑक्सीजन को कैरी करना और आरबीसी के पास होता है हीमोग्लोबिन जो एक्चुअली में ऑक्सीजन से बाइंड करता है, उसको कैरी करता है। तो जब ऑक्सीजन से हीमोग्लोबिन बाइंड करते हैं तो वहां पर इस चीज को एक कर्व की हेल्प से डिफाइन किया जाता है। उस कर्व को बोलते हैं ऑक्सीजन हीमोग्लोबिन डिसोसिएशन कर्व या फिर ऑक्सी हीमोग्लोबिन डिसोसिएशन कर्व या फिर ऑक्सीजन डिसोसिएशन कर्व ODC। ठीक है, is a curve that plot the proportion of the hemoglobin in its saturated form on the vertical axis against partial pressure of the oxygen in the blood on the horizontal axis। यानी कि जो हॉरिजॉन्टल होता है वहां पर ऑक्सीजन का जो पार्शियल प्रेशर है वो लिया जाता है और जो वर्टिकल है वहां पर दिखाया जाता है कि जो हीमोग्लोबिन है वो कितना सेचुरेट हो चुका है ऑक्सीजन से बाइंड करने के बाद। ठीक है, तो कुछ ऐसा ग्राफ हमें मिलता है। इस ग्राफ में जो आपको डार्क लाइन दिखाई दे रही है ये होती है पीएच सेवन पर, यानी अगर पीएच सेवन है तो इस तरीके का ग्राफ हमें मिलता है for the oxy haemoglobin dissociation curve. लेकिन अगर कंडीशन चेंज होती है, यानी कि अगर आप CO2 को हाई कर देते हैं, पीएच को लोअर कर देते हैं, टेम्परेचर को हाई कर देते हैं, तो वहां पर ऑक्सीजन और जो हीमोग्लोबिन है उनकी एफिनिटी, आपस में जुड़ने की जो एफिनिटी है वो कम हो जाती है और इस वजह से ये हमारा जो कर्व है ये राइट में शिफ्ट हो जाता है। लेकिन अगर वहां आप CO2 को कम कर देते हैं, पीएच को हाई कर देते हैं, टेम्परेचर को लोअर कर देते हैं, तो वहां ऑक्सीजन की और हीमोग्लोबिन की जो एफिनिटी है वो हाई हो जाती है और ये जो कर्व है ये लेफ्ट साइड में शिफ्ट कर जाता है। और हमारे क्वेश्चन में दिया है कि पीएच को अगर इंक्रीज करते हैं तो हमारा कर्व जो है वो लेफ्ट साइड शिफ्ट हो जाएगा, यानी कि अगर यहाँ इंक्रीज किया गया है पीएच को तो हमारा ये जो बी कर्व है ये शिफ्ट कर जाएगा टूवर्ड द ए, यानी ये ए पर आ जाएगा। ठीक है, तो हमारा सही आंसर होगा द सेकंड ऑप्शन, यानी कर्व ए। ठीक है, तो ये भी हमने सॉल्व कर लिया है, सारे क्वेश्चन हमारे सॉल्व हो चुके हैं। अभी भी अगर आपको किसी भी क्वेश्चन में कोई डाउट है तो कमेंट करके मुझसे पूछ लेना। मिलते हैं अगली वीडियो में नए टॉपिक के साथ में। Till then bye bye, take care.